Hello students, in this video I will explain various steps which are used in the designing of Chebyshev filter. I will write total six steps in case of digital Chebyshev filter. In case of analog Chebyshev filter you will require only five steps. तो देखिए क्या क्या स्टेप्स होते हैं। इन द फ़र्स्ट स्टेप अगर आपने बटरवर्थ फ़िल्टर की डिज़ाइनिंग की होगी तो आपको यहाँ पे ये सब चीज़ें याद करने में या देखने में या समझने में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। बिकॉज़ देखिए in the step number one we do the same thing which we do in case of designing of Butterworth filter. क्या करते हैं, convert omega p into omega p and omega s into omega s. ये जो ओमेगा है, ये वाला जो ओमेगा है वो Digital फ्रिक्वेंसी है और ये एनालॉग फ्रिक्वेंसी है। So you are basically converting digital filter specifications into analog filter specifications, ठीक है ना, as per the given transform, as per the given transform. अगर बीटी मेथड दिया हुआ बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन तो उसके थ्रू करेंगे। उसमें क्या होता है, उसमें होता है omega is equal to two by T tan omega by two, इसका यूज़ करके आप कन्वर्ट करोगे, ठीक है ना। अगर आईआईटी मेथड है तो omega is equal to omega by T होता है, इस रिलेशन का यूज़ करके आप कन्वर्ट करोगे, ठीक है। और साथ में आप क्या फाइंड करोगे, A P comma A S. A P और ए एस क्या है, पास बैंड गेन और स्टॉप बैंड गेन, जो क्वेश्चन में गिवन होगा, बस आपको वहाँ से नोट करना होगा ए पी और ए एस की वैल्यू। तो स्टेप नंबर वन में ये हो गया। स्टेप नंबर टू में अगेन हम क्या फाइंड करेंगे, ऑर्डर ऑफ द फिल्टर, जैसे हमने बटरवर्थ फिल्टर के लिए किया था। फॉर्मूला भी सेम है, बस केवल और केवल यहाँ पे लॉग टेन की जगह क्या आ गया है, कॉस हाइपरबोलिक इनवर्स, ठीक है ना। और यहाँ पे कॉस हाइपरबोलिक इनवर्स, अगर हम इस टर्म को अगर चेंज कर दें, इसको लॉग टेन कर दें, इसको भी लॉग टेन कर दें, तो ये फॉर्मूला चेंज हो जाएगा किसके लिए, बटरवर्थ फिल्टर के लिए। So it is very easy to remember, ठीक है। यहाँ भी देखिए, अगर यहाँ पे one by A S square अगर आपने लिखा है, ये टर्म लिखा है, तो यहाँ पे भी क्या आएगा, स्टॉप बैंड वाला parameter that is omega S, ठीक है ना। और डिवीज़न में क्या है, ए पी स्क्वायर मतलब पास बैंड वाला पैरामीटर, तो यहाँ पे भी पास बैंड फ्रीक्वेंसी ही आएगी। इस तरीके से आप इसे याद रख सकते हो। ऐसा नहीं हो कहीं कि omega P by omega S कर दें यहाँ पे तो वो गलत हो जाएगा, राइट। इसके बाद in the next step we will find the value of small a and small b. Small a और स्मॉल बी क्या है, ये मेजर, माइनर और मेजर एक्सिस हैं। ये जो ए है वो है माइनर एक्सिस और बी क्या है, मेजर एक्सिस ऑफ इलिप्स, ठीक है। क्योंकि जो Chebyshev Filter है उसके जो पोल्स की लोकेशन होती है वो एक इलिप्स पे होती है, जबकि बटरवर्थ फिल्टर में जो पोल्स की पोजीशन होती है वो सर्कल पे होती है, राइट। तो देखिए स्मॉल ए और स्मॉल बी फाइंड करने के लिए ये दो फॉर्मूले दिए हुए हैं।
Omega p into mu power one by n minus mu power minus one by n divided by two. B, B में क्या हो जाएगा, यहाँ जो माइनस है वो प्लस में चेंज हो जाएगा, otherwise the formula will remain same. Obvious सी बात है, यहाँ पे प्लस है तो बी की वैल्यू लार्जर होगी एज कंपेयर टू बी, इसीलिए बी को हमने क्या बोला, मेजर एक्सिस, और स्मॉल ए को क्या बोला हमने, माइनर एक्सिस, ठीक है। अब ये ओमेगा पी की वैल्यू तो आपने यहाँ पे स्टेप नंबर वन में फाइंड कर ली, ठीक है। अब यहाँ बचा क्या, एन की वैल्यू भी आपने स्टेप नंबर टू में फाइंड कर ली, म्यू बचा। म्यू की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, mu is equals to epsilon power minus one plus under root of epsilon power minus two plus one, ठीक। और एप्साइलन क्या है यहाँ पे, एप्साइलन जो आपके पास रिपल पास बैंड पैरामीटर होता है वो है, और एप्साइलन की वैल्यू होती है it is equals to under root of one by A P square minus one, और ए पी की वैल्यू ऑलरेडी आपने स्टेप नंबर वन में लिखी होगी, वहाँ से ये वैल्यू पुट करोगे तो एप्साइलन मिलेगा, एप्साइलन मिलेगा तो म्यू मिलेगा, म्यू मिलेगा और म्यू मिलेगा तो ए और बी दोनों वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं easily, right. Now I will discuss remaining three steps. देखिए, after finding the value of small a and small b in the next step, step number four, we will find the position और location of the poles of Chebyshev filter, जो कि एक इलिप्स पे होते हैं। तो इलिप्स के लिए आपको पता है इस तरीके की हमारे पास एक्सप्रेशन होता है, इस तरीके की इक्वेशन होती है। एस के क्या है, केथ नंबर का जो पोल होगा उसकी लोकेशन क्या होगी, A cos phi k plus J into B sine phi k. अब देखिए यहाँ पे आपको ए भी पता है और बी भी पता है, क्या नहीं पता, फाई के नहीं पता, यहाँ पे भी फाई के, यहाँ पे भी फाई के, फाई के अननोन है। फाई के कैसे डिफाइन करेंगे, phi k is equal to pi by two plus two k minus one divided by two n into pi. इसमें के की वैल्यू को आपको वन पुट करना है, टू पुट करना है, थ्री पुट करना है। तो कब वन पुट करना है कब टू, <clears throat> देखिए अगर आपके पास कैपिटल एन इक्वल टू वन है तो इसका मतलब केवल सिस्टम में एक पोल होगा, तो आपको केवल के इक्वल टू वन पुट करना है और फाई वन फाइंड करना है, और उस केस में आपको एस वन मिल जाएगा, एक पोल मिल जाएगा। In case capital N equal to two है तो उस केस में आप के इक्वल टू वन भी पुट करेंगे, फाई वन फाइंड करेंगे, एस वन फाइंड करेंगे, then k equal to two put करेंगे, फाई टू फाइंड करेंगे and then S two find करेंगे, दो पोल आपको मिल गए। इसी तरीके से अगर एन इक्वल टू थ्री है तो के इक्वल टू वन पुट करेंगे, एस वन फाइंड करेंगे, के इक्वल टू टू पुट करेंगे, phi two S two find करेंगे and k equal to three put करेंगे तो आपको फाई टू मिल जाएगा और उससे आप एस थ्री फाइंड कर लेंगे। Three poles you will find, ठीक है ना, the location of three poles you will find. तो वो के की वैल्यू को वन से स्टार्ट करना है और कहाँ तक जाना है वो डिपेंड करता है कि सिस्टम का ऑर्डर क्या है जो आपने अभी फाइंड किया है, राइट, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग।
तो इस तरीके से इस स्टेप में आप लोकेशन ऑफ पोल्स फाइंड कर लेंगे, S one, S two, S three वगैरह फाइंड कर लेंगे, ठीक है। Now in the next step you will write the transfer function H of S for the analog Chebyshev filter. तो एनालॉग लिखा है तो एच ऑफ एस लिखेंगे, right, equal to K divided by S minus S one, S minus S two, S minus S three, इस फॉर्म में लिखा जाता है। तो जितने पोल्स होंगे, अगर आपके पास capital N equal to three है तो तीन पोल आपने यहाँ फाइंड किए होंगे, S one, S two and S three. So you will write S one, S two, S three, मतलब कि ये तीन फैक्टर आएंगे। अगर इन केस अगर capital N equal to two है तो उस केस में केवल दो ही फैक्टर आएंगे, ये नहीं आएगा बाकी। Capital N equal to two के लिए दो पोल होंगे, एस वन एस टू वाले, तो ये दो फैक्टर आएंगे। कैपिटल एन इक्वल टू अगर वन ही है तो केवल एक फैक्टर आएगा, बस ये वाला, ठीक है। तो it depends, ये जो मल्टीप्लिकेशन है S minus S two, S minus S three, ये कहाँ तक जाएगा वो डिपेंड करेगा कि, कि सिस्टम का जो ऑर्डर है, ऑर्डर ऑफ द फिल्टर क्या है। ऑर्डर थ्री है तो तीन फैक्टर होंगे, ऑर्डर टू है तो दो फैक्टर होंगे, ऑर्डर फाइव है तो फाइव फैक्टर्स होंगे, ठीक है ना। और S one, S two, S three, S four, S five की वैल्यू पुट करेंगे तो आपको ये एक्सप्रेशन मिलेगा। अच्छा, यहाँ पे सब कुछ नोन है एक्सेप्ट के। अब के की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, तो देखिए के की वैल्यू फाइंड करने के लिए वो डिपेंड करेगा, आपके पास दो ऑप्शन है, या तो एन की वैल्यू ऑड होगी या तो इवन होगी, ठीक है। जैसे आपने n equal to two find किया तो वो क्या हो जाएगा, इवन वाले केस में चला जाएगा, कॉमा फोर होगा तो भी इवन वाले केस में होगा। अगर कैपिटल एन इक्वल टू की वैल्यू वन है या थ्री है या फाइव है तो इस केस के थ्रू आप वैल्यू फाइंड करोगे के की। कैसे फाइंड करेंगे, आप इस एक्सप्रेशन में s equal to zero put करेंगे और उसको इक्वेट करेंगे वन से, तो वन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, के डिवाइडेड बाय, यहाँ पे एस जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, तो क्या बचेगा एस वन एस टू। और ये जो वैल्यूज होंगी वो क्या होंगी, न्यूमेरिक वैल्यू, ये may be complex number, it may be real number, तो आपको एक न्यूमेरिक वैल्यू मिल जाएगी यहाँ से के की, ठीक है। इसी तरीके से अगर कैपिटल एन अगर इवन है तो उस केस में एच ऑफ जीरो की वैल्यू क्या होगी, ए पी, और ए पी को आप ए पी है तो यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन का यूज़ करके आप इस कंडीशन को अप्लाई कर दीजिए, ठीक है ना। इस एक्सप्रेशन में S equal to zero put कीजिए और एच ऑफ एस को इक्वेट कर दीजिए ए पी से, तो A P is equal to, जो ए पी क्या होता है, ए पी की जगह आप ये भी लिखते हैं one by, uh, under root one plus epsilon square, ये भी होता है, ठीक है ना। बट आपको तो ए पी गिवन है ना स्टेप नंबर वन में, तो इस ए पी की वैल्यू को उठाइए, यहाँ पे रखिए, के डिवाइडेड बाय, यहाँ पे भी सेम चीज़ होगी, एस की वैल्यू जीरो हो गई, तो यहाँ पे केवल न्यूमेरिक वैल्यू बचेंगी और के की वैल्यू आप फाइंड कर लोगे। ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा भी देख लेते हैं। देखिए ऐसा हमने क्यों लिखा, तो देखिए होता क्या है कि आपके पास जो Chebyshev Filter होता है उसमें टाइप वन की बात कर रहे हैं, टाइप वन Chebyshev Filter, ठीक है ना। टाइप वन Chebyshev Filter में क्या होगा, ये अगर ओमेगा है, ठीक है, और ये आपके पास mod of H J omega है, मीन्स आप मैग्नीट्यूड रेस्पॉन्स की बात कर रहे हैं, ठीक। तो in case of type one आपके पास दो केस होंगे, कैपिटल एन ऑड है और कैपिटल एन इवन है, या तो फिल्टर का ऑर्डर इवन होगा या तो ऑड होगा, ठीक। अगर ऑड है तो इस केस में क्या होगा, जो रिपल्स होंगे, जो रेस्पॉन्स होगा omega is equal to zero पे, ये स्टार्ट होगा वन से, और इस तरीके का रेस्पॉन्स आपको, इस तरीके का कर्व आपको मिलेगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपके पास, ये जो है रीजन स्टॉप बैंड का है, स्टॉप बैंड, ठीक है, और ये जो रीजन है, ये वाला जो रीजन है वो है पास बैंड, और ये वाला क्या है, ट्रांजिशन बैंड, टीबी। तो कहने का मतलब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है कि जो स्टार्टिंग है omega is equal to zero, omega equal to zero का मतलब क्या है, एस इक्वल टू ज़ीरो। क्यों, एस क्या होता है, एस होता है सिग्मा प्लस जे ओमेगा, ठीक है। तो ओमेगा इक्वल ज़ीरो हो जाएगा तो ये एस ज़ीरो हो जाएगा और यहाँ पे हम ज़ीरो पुट करेंगे। तो जो स्टार्टिंग पॉइंट है omega is equal to zero पे, तो वो कहाँ है, वो वन है। इसीलिए हम देखिए एन इक्वल टू ऑड के लिए, एन इक्वल टू ऑड के लिए एच ऑफ ज़ीरो की वैल्यू, मतलब जो स्टार्टिंग पॉइंट है omega is equal to zero, उसकी वैल्यू क्या है, वन, वन, ठीक है। और ये वाला जो पॉइंट होता है वो क्या होता है, ए पी, ये वाला, ठीक है। अब हम कैपिटल एन इवन की बात करें तो रेस्पॉन्स तो यही होगा, ये जो पास बैंड है इसमें रिपल्स होंगे, ऑसिलेशंस होंगे, स्टॉप बैंड में मोनोटोनिक बिहेवियर होगा। तो यहाँ भी ऐसा ही है, लेकिन जो स्टार्टिंग पॉइंट है that will change. जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो क्या हो जाएगा, ए पी, ठीक। अगेन ये आपके पास स्टॉप बैंड हो जाएगा, ये आपके पास पास बैंड हो जाएगा। अब आपको जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है, जो omega is equal to zero पे वैल्यू होगी वो क्या होगी, ए पी, ठीक है ना। वन से स्टार्ट नहीं कर रहा। रेंज, ये जो, आ, रेंज है वो तो वन से ए पी तक है, लेकिन जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो ए पी है, इसलिए हमने यहाँ पे ए पी लिखा है, ठीक है ना। ज़ीरो पे वैल्यू क्या है, ए पी। तो इस ये चीज़ होती है, राइट। तो ये समझ आ गया आपको, के की वैल्यू आपने फाइंड कर ली और के की वैल्यू जो भी मिलेगी उसको आप इस इक्वेशन में पुट करोगे। तो यहाँ पे कोई न्यूमेरिक वैल्यू आ जाएगी आपके पास, सपोज, uh, टू पॉइंट थ्री या फाइव पॉइंट एट। तो ये जो एक्सप्रेशन होगा बेटा, ये वाला जो एक्सप्रेशन होगा, that will be your answer in case you need to design analog, analog Chebyshev filter, हमेशा डिज़ाइन करते हैं हम लो पास फिल्टर, ठीक है ना, ठीक। तो ये आंसर हो जाएगा आपका और यहीं पे एंड हो जाएगा question. In case of analogue Chebyshev filter आपको डिज़ाइन करना है। इन केस अगर आपको digital Chebyshev filter design करना है तो उस केस में स्टेप नंबर सिक्स यूज़ होगा, ठीक है ना। स्टेप नंबर सिक्स क्या है? स्टेप नंबर सिक्स, ठीक है ना। स्टेप नंबर सिक्स तो केवल तभी यूज़ होगा जब digital Chebyshev filter design करना है। तो इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें क्या करना है, convert H of S into H of Z as per given transform technique. तो या तो बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन दिया होगा क्वेश्चन में, या इम्पल्स इनवेरिएंट ट्रांसफॉर्म टेक्निक दी होगी। तो या तो इसके थ्रू या तो इसके थ्रू आपको क्या करना पड़ेगा, एच ऑफ एस को एच ऑफ जेड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और इससे रिलेटेड वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, ठीक है ना। वहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, वहाँ से आके आप रेफर कर सकते हो कि how to convert H of S into H of Z. तो ये हो जाएगा स्टेप नंबर सिक्स, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम Chebyshev filter डिज़ाइनिंग की बात करते हैं और this is the procedure to design the Chebyshev analogue और Digital Low pass filter, ठीक। So thank you everyone for listening.